Hi everyone, mind dose channel में आपका स्वागत है। आज हम maximise your potential to create wealth and success book का समरी जानेंगे, जिसका हिंदी नाम दौलत और सफलता की राह है। इस बुक का ऑथर डॉक्टर Joseph Murphy हैं। तो शुरू करते हैं। अमीरी की इच्छा ज़्यादा समृद्ध, ज़्यादा पूर्ण और ज़्यादा प्रचुर जीवन की इच्छा है। अमीर बनने की इच्छा में कुछ भी गलत नहीं है। कई लोग को ज़्यादा पैसा न होने का कारण पैसे की निंदा करना होता है। वे पैसे को सारी बुराई का जड़ कहते हैं। ईश्वर चाहता है कि आप खुश और समृद्ध रहें। पैसों के बारे में सारे अंधविश्वास को अपने मन से दूर कर दें। पैसे को कभी बुरा या गंदा न मानें। ऐसा करने से पैसा आपसे दूर चला जाएगा। आप जो बनना चाहते हैं वो बन सकते हैं। ऊपर उठने, जीतने और सफलता पाने के लिए अपने विचारों को ऊपर उठा लें। नए विचार, नजरिया और विश्वास नई परिस्थितियां बनाते हैं। हमें हमारे विश्वास के अनुरूप ही मिलते हैं। सौंदर्य, प्रेम, शांति, बुद्धिमत्ता और सृजनात्मक विचारों का दावा करें। हम जिस भी चीज़ की सच होने की कल्पना करते हैं और उसे महसूस करते हैं वह घटित हो जाएगा। स्वतंत्रता, खुशी, आदर्श स्वास्थ्य तथा समृद्धि की घोषणा करें। चैप्टर वन, दौलत की मास्टर चाबी। दौलत एक मानसिक नजरिया है। जब आप दौलत से दोस्ती कर लेते हैं तो यह आपके पास हमेशा ज़्यादा मात्रा में रहेगी। ज़्यादा पूर्ण, ज़्यादा समृद्ध, ज़्यादा खुशहाल और ज़्यादा अद्भुत जीवन जीने की इच्छा सामान्य और स्वाभाविक है। विश्वास करें कि हम एक उदार, बुद्धिमान और असीमित रूप से उत्पादक सृष्टि में रहते हैं, जिसे ईश्वर शासित करता है। इससे हमारा विश्वास हमारी परिस्थितियां और गतिविधियां में प्रकट हो जाएगा। अमीरी के विचार अमीरी उत्पन्न करते हैं। अपने मन में दौलत का विचार रखें, इसे बार-बार दोहराते रहें। सुबह शाम पाँच मिनट तक रोज कहें, ईश्वर मेरी आपूर्ति का स्रोत है और वह मेरी सारी जरूरत को पूरा करता है। ईश्वर की दौलत मेरे अनुभव में स्वतंत्रता से, खुशी से और लगातार प्रवाहित होती है। हे ईश्वर, मैं इसके लिए बहुत कृतज्ञ हूँ। जब मन में गरीबी का कोई विचार आए तो उस कथन को पूरा न करें। अपने मन में तुरंत विचार को उलट कर कहें, ईश्वर मेरी सारी आवश्यकताओं को पूरा करता है। इसे महसूस करें। आप दावा करें कि ईश्वर की शांति आपके दिलो दिमाग को सराबोर करती है। दावा करें कि सद्भाव आपके घर में है। दावा करें कि सद्भाव आपके पर्स, आपके कारोबार और आपके जीवन के सभी क्षेत्रों में है। सारी अच्छाई हम में से प्रत्येक के लिए उपलब्ध है। प्रकृति उदार, दरिया दिल और प्रचुर है। ईश्वर ने आपके आनंद के लिए सारी चीजें प्रचुरता में दी है। दावा करें कि ईश्वर का आनंद इसी समय आपके अंदर प्रवाहित हो रहा है। जब आप इस तरह प्रार्थना करेंगे तो चमत्कार होंगे।
आपको स्वतंत्रता मिलेगी, शांति मिलेगी। अपने विचारों पे नजर रखें, कभी भी अभाव की बात ना करें, ना दूसरों के लिए सोचें। अपने वरदान गिने। जब आप अपने भीतर मौजूद दैवीय उपस्थिति की ओर मुड़ते हैं तो प्रतिक्रिया मिलेगी। हर विचार सृजनात्मक होते हैं, सकारात्मक सोचें। चैप्टर टू, अपनी इच्छा का एहसास करें। इच्छा सारी प्रगति का कारण है। यह हमारे जीवन को प्रगति के लिए धक्का देता है। इच्छा हमें चुनने के लिए सक्षम बनाती है। आप खुशी, शांति, समृद्धि और जीवन की सारी नियामतों का चुनाव करने के लिए यहाँ पर हैं। इच्छा सृजनात्मक शक्ति है, इसे बुद्धिमत्ता से इस्तेमाल करना चाहिए। इच्छा और इसका साकार होना आपके मन में घटित होता है। यह एहसास करें कि असीमित प्रज्ञा सभी तरीकों से आपका नेतृत्व करती है और आपको मार्गदर्शन देती है। अपना ध्यान अपनी इच्छा की वास्तविकता पर केंद्रित करें। हमारे भीतर असीम प्रज्ञा है जिसने सृष्टि और इसकी सारी चीज़ों को बनाया है और वो हमारी सारी इच्छाओं को पूरा कर सकती है। अपने भीतर की असीमित भंडार तक पहुंचने की पूरी क्षमता आपके भीतर है। आप जो चाहते हैं उसका दावा करें, उसे महसूस करें, उसका आनंद लें और यह साकार हो जाएगा। किसी भी चीज़ की निंदा ना करें। ऐसा करके हम खुद को नीचा कर रहे हैं और अपने मूल्यों को कम कर रहे होते हैं। अच्छाई और बुराई दोनों ही हमारे विचार में है। हम जिस तरह से सोचते और महसूस करते हैं, हमें बाहरी चीज़ वैसी ही दिखती है। चैप्टर थ्री, अपने अवचेतन मन की प्रोग्रामिंग करना। आप अपने विचार के जरिए अवचेतन की रीप्रोग्रामिंग कर सकते हैं। हर विचार सृजनात्मक होता है और आपके विचार की प्रकृति के अनुरूप आपके जीवन में प्रकट होता है। कई लोग बचपन में नकारात्मक सुझाव या नकारात्मक कंडीशनिंग के शिकार हो जाते हैं, जैसे तुमसे कुछ नहीं हो सकता, तुम कभी सफल नहीं हो पाओगे, तुम मूर्ख हो, और हम यही सोचते हैं कि हमारा कुछ नहीं हो सकता। ये विचार अपने मन से निकाल दें। आपको दूसरे के सुझावों से प्रभावित होने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमें अपने अवचेतन मन की प्रोग्रामिंग सफलता, समृद्धता, स्वास्थ्य और संपत्ति के लिए करना चाहिए। हमारे विचार और भावनाएं हमारे तकदीर बनाते हैं। समृद्धि के विचार सोचें। ईश्वर की सारी शक्तियां आपके भीतर है। आपका विचार और भावना ही आपके सारे अनुभव का जनक है। अवचेतन मन आपके आदतन विचारों और चित्रों के अनुरूप प्रतिक्रिया करता है। अच्छाई को चुने, सही कर्म को चुने, हर एक के प्रति शांति, प्रेम और सद्भाव संचारित करें। अपने प्रार्थना का मानसिक चित्र देखें, उसे महसूस करें। चैप्टर फोर, निर्णय की अद्भुत शक्ति। सभी सफल लोगों में जल्दी निर्णय लेने की क्षमता होती है।
चुनने की शक्ति मानव जाति की क्षमता की सृजनात्मक शक्ति को उजागर करती है और निर्णय जैसी कोई चीज नहीं होती। जो लोग निर्णय लेने से डरते हैं वे दरअसल अपने खुद के देवत्व को पहचानने से इनकार कर रहे हैं। ईश्वर हम सभी के भीतर वास करता है। चुनाव करना और निर्णय लेना आपका दैवी तथा ब्रह्मांडीय अधिकार है। जब हम खुद के लिए निर्णय नहीं लेते हैं तो कोई दूसरा हमारे लिए निर्णय लेने लगता है। आप यहाँ अपना निर्णय लेने के लिए आए हैं। अपनी जिम्मेदारी इसी वक्त स्वीकार करें और अभी से अपना निर्णय स्वयं लें। प्रार्थना करें और दावा करें कि एक असीमित प्रज्ञा आपको मार्गदर्शन दे रही है। आप सर्वशक्तिमान की छत्र छाया में हैं। मन की नकारात्मक बात जैसे अफसोस, ग्लानि, नफरत, चिढ़, द्वेष, लोगों, स्थितियों और परिस्थितियों को शक्ति देना असीमित की समृद्धि में कटौती करना है। खुद से कहें, मैं अपनी दिल की गहराई से संसार के हर व्यक्ति के लिए असीम समृद्धि की कामना करती हूँ। कुछ लोग निर्णय लेने से कई कारणों से घबराते हैं। अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ आपको बार-बार चिंतित कर रही है तो आप अपने लिए निर्णय लें। बार-बार मरने से ज़्यादा अच्छा एक बार मरना होता है। वही करें जो आपको करना चाहिए। आपका निर्णय पूर्ण और खुशहाल जिंदगी जीना होना चाहिए। चैप्टर फाइव, अनुशासित कल्पना के चमत्कार। कल्पना हर काम की शुरुआत है। इसका इस्तेमाल वैज्ञानिक, चित्रकार, भौतिक शास्त्री, आविष्कारक, वास्तुविद और रहस्यवादी युगों युगों से करते आ रहे हैं। जब संसार कहता है यह असंभव है, इसे नहीं किया जा सकता, तो कल्पनाशील व्यक्ति कहते हैं यह किया जा चुका है। कल्पना वास्तविकता की गहराइयों को भेद सकती है और प्रकृति के रहस्यों को उजागर कर सकती है। जब आपका मन अपने लक्ष्य या उद्देश्य में संलग्न होता है तो आप अपने मन के सृजनात्मक नियम का इस्तेमाल कर रहे हैं और यह साकार हो जाएगा। अपने आदर्श या इच्छा को चेतना में ऊपर उठा लें, इससे उन्नत कर लें, खुद को पूरे दिल से इसके प्रति समर्पित कर लें, इसकी प्रशंसा करें। अपने आदेश को ध्यान, प्रेम और निष्ठा दें। यदि आप अपने आदर्श के प्रति निष्ठावान रहते हैं तो एक दिन यह वास्तविकता में बदल जाएगा। सफलता की तस्वीर देखें। आप जीतने और सफल होने के लिए पैदा हुए हैं। जब आप कल्पना करते हैं कि आप इस समय वही हैं जो आप बनना चाहते हैं तो चमत्कार होने लगते हैं। इस भूमिका को बार-बार निभाएं, आप वैसे ही बन जाएंगे। चैप्टर सिक्स, कोई मुफ्त लंच नहीं है। दुनिया में कोई चीज़ मुफ्त में नहीं मिलती है। हर चीज़ की एक कीमत होती है। इसी तरह सफलता की भी एक कीमत है। इसे पाने के लिए इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। आप जिस भी चीज़ की इच्छा करते हैं उसके प्रति ध्यान, समर्पण और निष्ठा देना होगा। उपचार की कीमत असीमित उपचारक उपस्थिति में आस्था है। आस्था सृजनात्मक शक्ति के प्रति ध्यान, समर्पण और निष्ठा है।
अपने मन से सारे पूर्वाग्रह, झूठे विश्वासों और अंधविश्वासों को बाहर निकाल दें। हम अपने विचार को बदलकर अपना जीवन बदल सकते हैं। महसूस करें कि दौलत, समृद्धि, स्वास्थ्य, शांति, प्रेम, आनंद, शक्ति, इस समय सारी चीज तैयार है, बशर्ते कि आप उसके प्रति खुला हो। अपनी दैनिक समस्याओं को सुलझाने के लिए उस प्रज्ञा और उस बुद्धिमानी पर अमल करना है। ईश्वर का सामंजस्य आपके भीतर है। विश्वास प्रेम के माध्यम से काम करता है। हर सवाल का जवाब आपके मानसिक और आध्यात्मिक जगत में पहले ही मौजूद है। ईश्वर स्वयं आपके भीतर वास करता है। ईश्वर दाता और उपहार है। आपको अच्छा प्राप्तकर्ता बनना चाहिए। दौलत और सफलता पाने के लिए विश्वास करें कि यह आपको मिलेगा। विश्वास, लगन, ध्यान, समर्पण ही वह कीमत है जो आपको चुकाना है। जिस भी विषय में आप सफल होना चाहते हैं उसके प्रति ध्यान दें, अपना समर्पण दें और निष्ठा दें, और यह आपके सामने अपने रहस्य खोल देगा। बुद्धिमत्ता आपके भीतर कार्यरत ईश्वर की उपस्थिति और शक्ति है। ईश्वर पर विश्वास करें और यह घटित हो जाएगा। चैप्टर सेवन, यह मेरे साथ क्यों हुआ? यह ईश्वर की योजना है कि सभी लोगों को पर्याप्त खुशी मिले ताकि वो मधुर बने, पर्याप्त मुश्किल मिले ताकि वे मजबूत बने, पर्याप्त दुख मिले ताकि वे मानवीय बने और पर्याप्त आशा मिले ताकि वे प्रसन्नचित्त रहे। सफलता के रास्ते में भी कई परेशानी, चिंता, डर और चुनौती होते हैं। हमेशा खुद से कहे, यह भी पार हो जाएगा। ये चुनौतियां हमें मजबूत बनाते हैं। हमेशा अपना नज़र लक्ष्य पे रखें। हमारी मनोदशाएं और नज़रिए हमारे जीवन शैली का निर्माण करता है। चैप्टर एट, प्रशंसा, समृद्धि का मार्ग। समृद्धि के मार्ग के रूप में हमें यह पहचानना है कि ईश्वर की उपचारक उपस्थिति और शक्ति हम में से प्रत्येक के भीतर है। क्षमा मानव जाति के मन, दिल और आत्मा को हल्का करती है। महसूस करें कि ईश्वर की असीम प्रज्ञा और सृजनात्मक शक्ति हम में प्रवाहित हो रही है। प्रशंसा करना ईश्वर की उपस्थिति का अभ्यास करना है। हमारी मनोदशाएं और नजरिया तय करते हैं कि हम कैसा जीवन जीते हैं। आप जिस भी चीज़ को चाहते हैं उसकी प्रशंसा करें। चैप्टर नाइन, आपके विश्वास आपको अमीर या गरीब क्यों बनाते हैं? जब हम अपने मन पर लगातार आध्यात्मिक, मानसिक और भौतिक समृद्धि के विचार के छाप छोड़ते हैं तो हमारा ज़्यादा गहरा मन समृद्धि को हमारे वस्तुपरक रूप में ले आएगा। मन हमारी सृजनात्मक शक्ति है। यह जिस विचार पर एकाग्रचित होती है इसकी शक्ति प्रदर्शित होगी। इसलिए लगातार और केंद्रित प्रयास की आवश्यकता होती है। दौलत और समृद्धि के विचार लगातार सोचते रहने से और अधिक अमीरी हमारे ओर आकर्षित होती है। अभाव की भावना से अधिक अभाव आकर्षित होता है। अपने नकारात्मक विचारों को छोड़ें, अपनी चेतना और समझ में ऊपर उठें।
सौभाग्य को चुने, इसे अपने जीवन में सत्ता आपका मार्गदर्शक बनने दें। चैप्टर टेन, स्वर्णिम नियम। यह कहता है कि दूसरे के साथ वही करें जो आप चाहते हैं कि दूसरे आपके साथ करें। इस बात को अलग-अलग समय में बहुत से महान व्यक्ति ने कहा है। विश्वास सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। हमें अपने विश्वासों को चुनने की शक्ति है। हमारे विश्वास, विचार, राय, नजरिए और मान्यता ही हमारे जीवन के अनुभव और परिस्थितियां का निर्माण करते हैं। जब हम प्रेम और सद्भाव से दूसरों के बारे में उदारता से सोचते हैं, सम्मान करते हैं और काम करते हैं तो हमें शांति महसूस होती है और हमें अच्छा लगता है। चैप्टर इलेवन, आपका भविष्य, आगे देखने की कला। भविष्य की ओर देखना हमारी आंतरिक असीमित बुद्धिमत्ता के जरिए अपनी आंतरिक योजना और उद्देश्यों को साकार करने और प्रदर्शित करने की कला है। यह हम में से प्रत्येक के भीतर सृजनात्मक और उपचारक उपस्थिति को प्रेरित करता है। यह सहयोग और सामंजस्य से जीने की कला है। खुद से पूछते रहे, भविष्य के बारे में मैं क्या कल्पना करता हूँ, महसूस करता हूँ और विश्वास करता हूँ। अभी से अपने भविष्य के बारे में सोचना शुरू कर दें। जब हम यह समझ लेते हैं और स्वीकार कर लेते हैं कि हमारे भाग्य, हमारे तकदीर, हमारे सौभाग्य और हमारे भविष्य का नियंत्रण हमारे भीतर है तो हम पूर्णता और उपचार पा सकते हैं। अब संक्षेप में रिमाइंड कर लेते हैं। अमीरी की इच्छा जीवन की इच्छा है। जो हम बनना चाहते हैं वह बन सकते हैं। दौलत एक मानसिक नजरिया है। अपने विचार पर नजर रखें। हमेशा समृद्धता और संपन्नता के बारे में सोचें। इच्छा ही सारी प्रगतियों का कारण है। हम अपने विचार को बदल के सफलता के लिए प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। अपने जीवन से जुड़े सभी महत्वपूर्ण निर्णय खुद लें। अनुशासित कल्पना से हम अपने जीवन में चमत्कार कर सकते हैं। जिस क्षेत्र में आप सफल होना चाहते हैं उसमें अपना ध्यान दें, अपनी निष्ठा दें और अपना समर्पण दें। आप उस क्षेत्र में सफलता प्राप्त कर लेंगे। चुनौतियां हमें मजबूत बनाती है। आप जिस भी चीज़ की इच्छा रखते हैं उसकी प्रशंसा करें, वह चीज़ आपको मिल जाएगी। अपने भविष्य के बारे में सोचें, इससे आप अपने भविष्य को बेहतर बना पाएंगे। कल्पना की शक्ति का इस्तेमाल करके आप अपने बेहतर भविष्य का निर्माण कर सकते हैं। दोस्तों, इस तरह का और वीडियो पाने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल Mind dose को सब्सक्राइब कीजिए। यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। आप और कौन से बुक का समरी चाहते हैं हमसे शेयर कीजिए। Thank you so much जो आपने अपना बहुमूल्य समय हमें दिया।